अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, Competition Commission of Pakistan में वैकेंसीज अनाउंस हुई हैं। चलते हैं स्क्रीन की तरफ, इसकी जॉब डिस्क्रिप्शन हम डिस्कस कर लेते हैं। तो बात करें इसकी एडवर्टाइजमेंट्स की, तो ये एडवर्टाइजमेंट्स पोस्ट हुई है तेईस दिसंबर दो हज़ार बाईस को। लोकेशंस की बात करें तो पूरे पाकिस्तान से आप अप्लाई कर सकते हैं। एजुकेशन में बैचलर, मास्टर, लास्ट डेट इसकी छः जनवरी दो हज़ार तेईस। वैकेंसीज की बात करें तो इसमें मल्टी पोजीशन की कंपनी की बात करें तो गवर्नमेंट सेक्टर है, Competition Commission of Pakistan. और इसकी Vacant Positions की हम बात करें तो इसमें जो पोजीशन है Assistant Director Management Executive, Law Officer, Management Executive, Content Writer, Management Executive, Graphic Designer, Management Executive, Law Research Analyst और In-charge Office Assistant. Apply करने क्या प्रोसीजर फ्रेंड्स, आपने जो है इनकी वेबसाइट्स पे जाना है। वेबसाइट से आपने जो है Application Form Download करना है। डाउनलोड करके उसको फिलअप करके इसके साथ supporting documents ला के आपने जो है कोरियर कर देना है इनके एड्रेस पे। और इनके ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट्स की बात करें तो फ्रेंड्स देखें, ये इनकी ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट्स है Competition Commission of Pakistan की। यहाँ तमाम पोस्टें मौजूद हैं। ये नंबर वन की जो पोस्ट है Research Analyst की है। क्वालिफिकेशंस की बात करें तो उसमें मास्टर बैचलर्स वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट देखें तो बत्तीस साल है और मिनिमम जो एक्सपीरियंस होना आपके पास होना चाहिए। अगर मास्टर डिग्री से आप अप्लाई करेंगे तो पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगर बैचलर डिग्री से अप्लाई करेंगे तो सात साल का एक्सपीरियंस चाहिए। प्रेफर्ड एक्सपीरियंस स्किल्स इधर यहाँ मैंशन है। और पोस्टों की बात करें तो टोटल एक पोस्ट है। नंबर टू की बात करें तो उसमें जो पोस्ट है Assistant Director Management Executive की। क्वालिफिकेशंस की बात करें तो उसमें बैचलर डिग्री वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की बात करें तो Assistant Director की पोस्ट के लिए आप अप्लाई करेंगे तो उसके लिए जो एज लिमिट है वो तीस साल है। अगर Management Executive के लिए अप्लाई करेंगे तो उसकी जो एज लिमिट है अट्ठाईस साल है। मिनिमम एक्सपीरियंस की बात करें तो आपके पास जो है तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए और टोटल पोस्ट इसमें पाँच है। सी नंबर थ्री की बात करें तो इसमें जो पोस्ट है Law Officer की है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो उसमें मास्टर बैचलर डिग्री वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की बात करें तो पैंतीस साल है। एक्सपीरियंस जो है पाँच साल का होना चाहिए और टोटल पोस्ट इसमें दो हैं। सी नंबर फोर की बात करें तो उसमें जो पोस्ट है Management Executive Law की है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो बैचलर डिग्री वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो एज लिमिट की बात करें तो अट्ठाईस साल है। पोस्ट इसमें दो हैं। नेक्स्ट पोस्ट की बात करें तो उसमें जो पोस्ट है Management Executive Graphic Designer की है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो बैचलर डिग्री वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की बात करें तो अट्ठाईस साल है और इसमें टोटल पोस्ट है इसमें एक है। नेक्स्ट पोस्ट देंगे तो इसमें जो पोस्ट है Management Executive Creative Writer की है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो बैचलर्स डिग्री वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट देखें तो अट्ठाईस साल है। टोटल पोस्ट इसमें एक है। नेक्स्ट पोस्ट देखें तो उसमें जो पोस्ट है Store In-charge Officer Assistant की है। क्वालिफिकेशंस की बात करें तो बैचलर्स डिग्री वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तीन साल का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। टोटल पोस्ट इसमें एक है। और टर्म एंड कंडीशंस पढ़े तो ये कह रहे हैं कि पूरे पाकिस्तान से आप अप्लाई कर सकते हैं और आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और आपको टी ए डी ए नहीं देंगे, सिर्फ शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट को कॉल करेंगे टेस्ट या इंटरव्यू के लिए। अगर कोई भी गवर्नमेंट सर्वेंट अप्लाई करना चाहेगा तो प्रॉपर चैनल के थ्रू अप्लाई करेंगे। फ्रेंड्स ये देखें how to apply, आप कैसे अप्लाई करेंगे तो ये देखें ये कह रहे हैं कि आपने जो है इनकी वेबसाइट्स पे जाना है, वेबसाइट से आपने जो है एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना है। डाउनलोड करके उसको फिलअप करके उसके साथ आपने जो है एक CV और तस्दीक शुदा डॉक्यूमेंट्स आपने साथ ला के आपने जो है कोरियर कर देना है इनके इस एड्रेस पे। देखें ये इनका एड्रेस है, Assistant Director HR Competition Commission of Pakistan, 11 floor, ICE tower, Jinnah Avenue, Islamabad. इस एड्रेस पे आपने जो है अपना कोरियर सेंड कर देना है। फ्रेंड्स ये इनकी इंस्ट्रक्शंस थी, मैंने इंस्ट्रक्शंस मैंने आपको बता दी हैं, बाकी इंस्ट्रक्शंस आप रीड कर लीजिएगा। अगर रिप्लाई करने में कोई भी प्रॉब्लम फेस होती है तो मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी कमेंट्स करें, तो इंशाल्लाह मैं आपको रिस्पॉन्स दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इस अपनेपन के साथ कि अपना खास ख्याल रखिएगा। मेरी इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब लाजमी करें क्योंकि आने वाले नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। ओके फ्रेंड्स, अल्लाह हाफिज़।